हेलो दोस्तों, HINDI की बिंदी चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि कॉलेज वरीयता जो क्रम है वो कब से भरे जाएंगे। तो आप सभी लोग जो है इस चीज़ को लेके बार-बार कमेंट कर रहे हैं कि कब से जो है कॉलेज वरीयता क्रम के जो फॉर्म है वो भरे जाएंगे। तो इसके लिए जो है आप सभी को थोड़ा इंतज़ार करने की ज़रूरत है, क्योंकि आयोग की पोर्टल पे जो है अभी तक ये चीज़ नहीं आई है। तो आपको ये किस प्रकार से भरना है, कैसे भरना है, आज के वीडियो में इसी चीज़ पे हम चर्चा करेंगे। तो ये जो क्रम है, इससे पहले आपको जो कुछ काम है वो करना है। सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि interview की जो कॉलेज uphesc की जो वेबसाइट है उस पर आपको वेबसाइट का नाम ये है uphesc.online.org, जहां आपको ये चीज़ मिल जाएगी। यहाँ देखिए आपको ये तो पुराना है, अभी नया फॉर्मेट जो है वो जारी नहीं हुआ है। तो यहाँ पे जैसे इस प्रकार से आपको कॉलेज लिस्ट मिल जाएगा, या आप जो इसका संपूर्ण लिस्ट है वो देख सकते हैं। इसका जो जो एडवर्टीज़मेंट है उसमें आपको लिस्ट भी दी गई है कॉलेजेस की, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पे कॉलेज लिस्ट जो है वो आ जाएगी। जब आपको ये डाउनलोड interview एडमिट कार्ड का ऑप्शन आ जाएगा, देखिए ध्यान से सुनिएगा क्योंकि काफ़ी सारे कमेंट जो है इस टॉपिक पे आ रहे हैं, सबकी इसी प्रकार से यही समस्या आ रही है। तो इस चीज़ को जो है ज़रूर ध्यान से देखिए ताकि आप बार-बार जो है इस प्रकार के प्रश्न ना पूछें। ये वीडियो बनाने का उद्देश्य सिर्फ यही था कि आपकी इस समस्या का जो है समाधान किया जा सके। तो देखिए आयोग की वेबसाइट पे आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा डाउनलोड interview एडमिट कार्ड का। अभी तक नहीं आया है, देखिए कुछ दो चार दिनों में आ जाता है। तो उसके बाद जो है आप इसको डाउनलोड करिएगा, उसके बाद ये फॉर्मेट खुल जाएगा तो आप इसको फिल कर दीजिएगा। और इसके बाद जो खुलेगा वो है आपका परिशिष्ट। इस प्रकार से उसको आप आगे जब नीचे नीचे करते जाएंगे भरने के बाद तो आपको इस प्रकार से कुछ परिशिष्ट खुलेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः। तो ये जो है फॉर्मेट जो है आपके सामने खुल जाएगा। तो इस पे एक और दो जो है कास्ट रिलेटेड है, यानी कि जो आपको कास्ट सर्टिफिकेट भरना है वो कहीं और से नहीं भरना, आपको इसी में से डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा। जब ये अवेलेबल हो जाएगा तो आपको यही फिल करके वहाँ पे ले जाना है interview में। इसके बाद जो कॉलम नंबर तीन है, ये जो है कॉलेज की लिस्ट है जो आपको भरनी है, कॉलेज वरीयता क्रम, ये आपको यहीं से भरना पड़ेगा। तो ये जब आपका अवेलेबल हो जाएगा तब आप डाउनलोड करिएगा और अपने ऑप्शन जो है उसमें भर दीजिएगा, जो भी आपके कॉलेजेस की लिस्ट होगी। और आप सारा जब भर देंगे इस वाले कॉलम को तो उसको इसकी दो फोटोकॉपी आपको वहाँ पे ले जानी है interview के समय।
तो ये अभी तक आपका आया नहीं है, तो इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तब तक आप एक काम ये कर सकते हैं कि आप जो है जितने भी कॉलेजेस के लिस्ट हैं अलग-अलग कैटेगरी वाइज, वो आप अपने पास रख सकते हैं। उसको देखिए, अपनी लिस्ट जो है अलग से तैयार करिए कि किस विषय में जो है, जैसे कि आपका हिंदी विषय की अगर बात करूँ कि हिंदी विषय में आपकी कैटेगरी में कौन से कॉलेज में सीट्स हैं और कितनी सीट्स हैं, उनकी आप एक लिस्ट तैयार कर लें। यहाँ मैं आपके सामने एक उदाहरण दिखा रही हूँ। तो यहाँ जो है मैं आप सभी को एक उदाहरण के लिए ये मैंने लिया है। तो यहाँ जैसे कुछ विद्यालयों के नाम हैं, महाविद्यालय, ये सह शिक्षा की जो है लिस्ट है, यहाँ सब्जेक्ट है हिंदी। तो यहाँ आपको क्या करना है, देखिए वहाँ जो आपकी डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट जब खुलेगी, जो आपका सारा लिस्ट है वहाँ से आप करिएगा अपनी कैटेगरी के। यहाँ मैंने ई डब्ल्यू एस कैटेगरी सिर्फ समझाने के लिए लिया है और केवल पाँच विद्यालयों के यहाँ पे नाम लिए हैं। तो यहाँ आपको इस प्रकार से अपनी कॉपी पे जो है आपको लिख लेना है। जैसे कि पहला ई डब्ल्यू एस का जो सीट था, क्रम संख्या नंबर पाँच, नेहरू विद्यालय ललितपुर, इसमें एक सीट है। अगला है क्रम संख्या आठ, जिसमें सीट थी बुद्ध स्नातकोत्तर महाविद्यालय कुशीनगर एक। अगला है ए पी एन महाविद्यालय बस्ती, इसमें भी एक सीट है ई डब्ल्यू एस की। अगला है क्रम संख्या नंबर तेरह, संजय गांधी पीजी कॉलेज सरूरपुर खुर्द मेरठ, इसमें भी एक सीट थी। अगला है सत्रह नंबर क्रम संख्या एसडी कॉलेज मुजफ्फरपुर नगर, इसमें भी ई डब्ल्यू एस की एक सीट थी। तो यहाँ मैंने सिर्फ एक उदाहरण के लिए ई डब्ल्यू एस कैटेगरी लिया। तो ऐसे ही आप अपनी कैटेगरी ले लीजिए, उसमें कितनी सीटें हैं वो भी साथ में लिख लीजिए और ये जो क्रम संख्या है वो लिख लीजिए और कॉलेज के नाम लिख लीजिए। तो एक काम आपको ये करना है, जब तक ये चीज़ डाउन जो है वेबसाइट पे नहीं आती लिस्ट, तब तक आप रफली जो है अपने पास ये चीज़ रख सकते हैं कि जैसे ही ये अवेलेबल हो आपको भरने में आसानी हो। तो इस प्रकार से आप अपनी लिस्ट तैयार कर लें और इसके बाद जो है क्रम संख्या भी लिखें और ये भी लिखें, सीट्स लिखें। और दूसरी चीज़ आपको ये करनी है कि जैसे कि यहाँ मैंने पाँच लिए हैं उदाहरण के लिए, तो अगर मैं चाहती हूँ कि मैं सबसे एक नंबर पे कुशीनगर वाले पे अप्लाई करूँ, दो पे जो है मुजफ्फरपुर कर दूँ, तीन पे ये रख लूँ, चार पे मैं मेरठ रख लूँ, पाँच पे ये, तो इस प्रकार की जो लिस्ट है वो आप अपने पास तैयार रखिए कि आप पहले नंबर किसको प्रेफर करेंगे, दूसरे नंबर किसको प्रेफर करेंगे। तो ये जो प्रेफरेंस लिस्ट है कॉलेजेस की, जब तक आयोग की वेबसाइट पे नहीं आता है, ये अब अपने पास रेडी कर सकते हैं। और जैसे ही फॉर्म अवेलेबल होते हैं, ये चीज़ आ जाता है इंटरव्यू एडमिट कार्ड का, आप उसको फटाफट फिल कर दीजिएगा। और ये सारी लिस्ट आप अपने हिसाब से इस प्रकार से तैयार कर सकते हैं कि कॉलेज लिस्ट कैसे तैयार कर सकते हैं, ये मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से बता दिया है।
फिर भी अगर कोई डाउट हो इस चीज़ को लेके तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि वीडियो के माध्यम से इस समझ और भी चीज़ें जो है आपकी डाउट जो है वो क्लियर हो जाए। तो uphesc की जानकारी के लिए उसकी किसी भी समस्या से संबंधित कोई हो तो कमेंट कर दीजिएगा, आपकी हर समस्या का यहाँ समाधान होगा। तो दोस्तों चैनल से जुड़े रहिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।